साथियों इस बार वाकई पस्षिम मंगाल के लोगों ने ठान लिया है स्पीड ब्रेकर दिदी को अब 23 मैं के बाद समझा जाएगा कि जन्ता के साथ गुन्डा गर्दी करने का उनके पैसे लूटने का उनका विकास रोकने का नतीजा क्या होता है मैं मिडिया में देख रहा था कि कैसे सामान्य लोगों ने हमारी बेहनों ने टी एम सी के गुन्डों को सबक सिखाया उनकी लाख लाख कोशिशों के बावजूद दमकियों के बावजूद भारी संख्या में किसान मजदूर व्यापारी कर्मचारी हमारी माताए बहने और हमारे नवजवान साथी वोट देने के लिए निकल पड़े भायों बंगाल में पहले और दूसरे चरण में मतदान की जो रिपोर्ट आई है उसने स्पीड बेकर दिदी की निंद पर भी ब्रेक लगा दिया है इसी बोखलाहट में किस तरह के जदन्य अपराद हो रहे है वो भी देश देख रहा है पुरूलिया में हमारे एक और कायरकरता की हत्या की गई अपने इस साथ ही परीजनों के साथ मैं खूद और पार्टी का एक एक कायरकरता खड़ा है मैं पसिम मंगाल बीजेपी के हर कायरकरता को यहां के हर मतदाता को यहां के बच्चे बच्चे को आश्वासन दिलाता हो कि इस अत्याचार का पूरा न्याय होगा बीजेपी के हर कायरकरता बंगाल के हर व्यक्ति के साथ जो हिंसा हुई है उस हिंसा करने वालों के उस साजिस करने वालों को अब कानून सजा करके रहेगा न्याय होके रहेगा ऐसे लोगों को कठोर से कठोर सजा दी जाएगी साथियों पस्चिम मंगाल में धमकी लूट और प्रश्टाचार का एक खेल ऐसे ही चलते रहना चाहिए क्या ऐसे ही चलते रहना चाहिए क्या क्या स्पीड प्रेकर दिवी को कड़ी सजा मिलनी चाहिए के नहीं मिलनी चाहिए कड़े से कड़ी सजा दोगे हिम्मत के साथ दोगे पूरे पंगाल में दोगे गाउं गाउं में दोगे हार गली महले में दोगे हार पोलिंग बुथ में दोगे भाईयो बहनो मुझे आप पर भरोसा है और आप देने वाले है ये पहले वार दूसरे चरण में मैं देच चुका हूं भाईयो